ओ जी, हमेशा जवान कैसे आप दिख सकते हैं, इसके लिए मैं आपको एक रामबाण अफलातून तरीका, वो भी वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित बताने वाला हूँ आज। मैं कोई बकवास आपके सामने नहीं करूँगा कि आप ग्रीन टी पी लो, आप ब्लैक टी पी लो, वॉक कर लो, योगा कर लो, फलाना कर लो, ढिमका कर लो, इससे आपको फ़ायदा हो जाएगा। ये सारी बातें तो आपको पता ही है, लेकिन आज मैं कुछ यूनिक आपको बताने जा रहा हूँ। एक तरीका जो मैंने हमेशा फॉलो किया है और मैं अपनी उम्र से जीवन के हर मोड़ पर यंग दिखता रहा हूँ। लोगों ने हमेशा कहा है कि मेरी त्वचा से मेरी उम्र का पता लगता ही नहीं है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि लोग ऐसा कॉम्प्लीमेंट दें कि यार आपकी उम्र इतनी है, आप 40 के हैं, आप तो 25 के लगते हैं, अगर ऐसा कोई कॉम्प्लीमेंट आप चाहते हैं, जैसे कॉम्प्लीमेंट मुझे हमेशा मिले हैं, तो आपको एक ही चीज़ करनी है, वो है कि आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। ऐसे मैं उम्र से, जितनी मेरी उम्र है उससे ज़्यादा जवान दिखता हूँ, इसका घमंड मैंने कभी किया ही नहीं है। तो इसलिए आप भी मत करना, क्योंकि मैं आपको मेथड बताऊंगा और उसको फॉलो करेंगे तो आप भी जवान दिखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। देखिए, रिसर्चर्स ने ये बताया है कि सब कुछ सांसों पे डिपेंड करता है, सांसों पे। जी हाँ, देखिए जीवन में क्या होता है कि सुबह होती है, फिर दोपहर होती है, फिर शाम होती है, फिर रात होती है, फिर दिन निकल जाता है। एक एक करके पल हमारे जीवन हमारे हाथ से छूटता जाता है, हमारी उम्र बढ़ती जाती है और धीरे धीरे हमारे चेहरे पर कुछ दाग धब्बे दिखने लगते हैं, आंखों के नीचे गड्ढे दिखने लगते हैं, चेहरों पे झुर्रियाँ दिखने लगती हैं। और इसके लिए हम बहुत सारे तरीके अपनाते हैं, जैसे रिंकल लिफ्ट क्रीम लगाते हैं, या फिर हम बहुत सारा पानी पीते हैं और वॉक करते हैं, योगा करते हैं, फलाना करते हैं, ढिमका करते हैं। अच्छी बात है, करना चाहिए, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात बताऊं मैं क्या है, हमारा लाइफ जो है, हमारी लाइफ है, मेरे एंगल से आप सोच के देखिए, मैंने बहुत सोच के ये तरीका निकाला है, इस एंगल से आप देखिए, हमारा जीवन जो है वो सांसों पर ही आधारित है। जो सांस हम ले रहे हैं वो सांस की गिनती है। अगर आप देखें जीवन, सांस रुक जाए तो जीवन भी ख़त्म। तो भगवान ने हमें सांसें दी हैं कि इतनी सांसें आपको लेनी है, और जिस दिन वो सांस रोक देता है हम मर जाते हैं, हम ज़िंदा नहीं रह पाते हैं ना। इसलिए आपको बिल्कुल धीरे धीरे सांस लेना है। आपने छोटा बच्चा देखा है, जब बच्चा पैदा होता है कैसे वो धीरे धीरे सांस लेता है। अच्छा, मैं आपको बताऊँ, बताता हूँ, एक टॉर्टोइज या कछुआ, उसकी उम्र कितनी होती है बताऊँ? 130 से 150 साल। और एक कुत्ता जो होता है उसकी उम्र कितनी होती है बताऊँ? 13 से 15 साल मैक्सिमम। अब आप देख लीजिए कि एक कुत्ता क्या जल्दी जल्दी सांस लेता है। आप ध्यान से, आप सड़क पे निकलोगे, आप कभी भी आपको कुत्ता अगर दिखता है और अगर आपके घर पे कुत्ता है तो इस बात को आप भली बात ही समझ रहे हैं कि कुत्ता बहुत जल्दी जल्दी सांस लेता है। लेकिन टॉर्टोइज जो है वो बहुत धीरे धीरे सांस लेता है। इसलिए टॉर्टोइज की उम्र देख लो आप, 130 से 150 साल, और कुत्ते की उम्र 13 से 15 साल। बस यही बात ध्यान रखना है, हमको टॉर्टोइज से सीखना है। वो ज़माना याद रखिए कि टॉर्टोइज ही हर रेस जीता है। तो ये जो उम्र जो आपकी ढल जा रही है, जल्दी जल्दी आप बूढ़े दिखने लगे हैं। अगर ये वाला जो रेस आपको जीतना है तो आपको कछुए की तरह जीतना है। धीरे धीरे सांस लेना है, पेट से सांस लेना है। आप समझ जाएंगे, सीने से सांस नहीं लेना है। सीने से क्या है, ऐसे जल्दी जल्दी सांस नहीं लेना है, जितना ट्राई करना है। इसलिए तो योगा का फ़ायदा होता है। अनुलोम विलोम करवा रहे हैं रामदेव बाबा जी, चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि सांसों का ही सब खेल है। मेडिटेशन करा रहे हैं, सांस अंदर लीजिए बाहर लीजिए। अगर आप एक घंटे योगा भी करते हैं, मतलब क्या है, आप सांस लेने की प्रक्रिया कर रहे हैं। जिम जाते हैं तो भी वो कहते हैं कि जब आप वेट उठा रहे हो सांस ऊपर लो, वेट नीचे रख रहे हो सांस छोड़ो। सांसों का बहुत इंपॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंस है। इसलिए आपको याद रखना है, पेट से सांस लेना है, धीरे धीरे सांस लेना है, सांस लेने की कला को सीखना है आपको, ठीक है। जो इन्फॉर्मेशन, अगर अगर आप सांस लेने की कला को सीख गए तो आपकी उम्र बहुत लंबी होगी, आप बहुत लंबे समय तक जिंदा रह पाएंगे, कछुए की तरह, कुत्ते की तरह नहीं। तो इसलिए जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने दी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा और साथ में वीडियो को शेयर भी करिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।